Welcome back to Streamers. तो अभी गणेश पूजा का सीज़न चल रहा है, तो आप सब भी गए होंगे आसपास गणेश पूजा देखने। तो मैंने सोचा कि क्यों ना आप लोगों को कहानियाँ सुनाई जाए। आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ गणेश पूजा से जुड़ी हुई तीन कहानियाँ। तो सबसे पहली कहानी जाते सुनते हैं। ऐसा माना जाता है कि गणेश पूजा जो हम गणेश जी को लेके आते हैं घर और फिर उनको पानी में बहा देते हैं, वो पूरा हमारे जीवन की प्रक्रिया है। जैसे आप लेके आए तो वो उनका जन्म हुआ, आपने उनको रखा, पाला पोसा, खाना खिलाया, मोदक खिलाए, लड्डू खिलाए, उनकी सेवा करी और फिर फिर उनको पानी में बहा दिया, जिनका जो सिंबलाइज करता है कि मृत्यु। तो उसी तरह वो अगले साल दोबारा आते हैं, जो होगी हमारे जीवन की दूसरी यात्रा। तो अब चलते हैं दूसरी कहानी में। मैं सोच रही थी कि आखिर ये दस ग्यारह दिन की ही क्यों मनाई जाती है, या आपने देखा होगा कई जगह विसर्जन तीन दिनों में भी कर दिया जाता है, तो आखिर क्यों किया जाता है? तो इसके साथ ही जुड़ी है मेरी तीसरी कहानी भी, तो गौर से सुनिएगा। तो एक बार ved vyas जी ब्रह्मा जी के पास आते हैं। वो बोलते हैं कि मैं mahabharat को लिखना चाहता हूँ, उसको लिपिबद्ध करना चाहता हूँ, तो कोई एक ऐसा व्यक्ति चाहिए मुझे जिसका मन शांत हो और इधर-उधर ना घूमे, जब मैं कुछ बोलूँ तो वो एकाग्रता से लिखते जाए। कोई ऐसा व्यक्ति या देव सजेस्ट कीजिए, ऐसा कोई व्यक्ति या देव बताइए जो ये ऐसे ही स्वभाव के हों। ब्रह्मा जी ने कहा गणेश जी को ले लीजिए, वो लिखेंगे, वो शांत मन के हैं, एकाग्र हैं, उनका मन यहाँ वहाँ नहीं फिरता और वो बहुत सुनते ध्यान से हैं। तो ved vyas जी गए शिव पार्वती जी के पास, उन्होंने कहा गणेश जी को बुलाया जाए। गणेश जी सामने आए। ved vyas जी ने उनसे पूछा कि क्या आप मेरी सहायता करेंगे? क्या आप mahabharat जो हाल ही में हुई है, क्या आप उसे लिपिबद्ध करने में मेरी मदद करेंगे? गणेश जी ने थोड़ा सोचा, फिर उन्होंने कहा ज़रूर मैं कर लूँगा, बस मेरी एक शर्त है। ved vyas जी ने बोला बताइए आपकी शर्त क्या है? गणेश जी ने शर्त में कहा कि आप बिना रुके श्लोकों का उच्चारण करेंगे, उस महाकाव्य का उच्चारण करेंगे, mahabharat को पढ़ेंगे। तो ved vyas जी ने बोला ठीक है, मैं आपकी ये शर्त मंजूर करता हूँ, बस मेरी भी एक शर्त है कि मैं जो भी बोलूँगा आप हर एक शब्द, हर एक श्लोक उस महाकाव्य का समझकर तभी लिखेंगे। ऐसा ved vyas जी ने गणेश जी को क्यों बोला होगा कि mahabharat जो भी आप लिखेंगे वो सोच समझकर समझकर ही लिखेंगे।
ताकि ved vyas जी को थोड़ा सा टाइम मिले बोलते वक्त। तो ये उन्होंने बुद्धिमत्ता का काम किया था। तो आगे बढ़ते हैं कहानी में। आगे ये होता है कि अब दोनों बैठ चुके थे mahabharat लिखने के लिए, उसको लिपिबद्ध करने के लिए। तो mahabharat लिखते लिखते आप सबको पता है उनका जो पेन था जिससे वो लिख रहे थे, पहले तो पेन नहीं होते थे, वो कलम जिससे वो लिख रहे थे वो टूट जाती है, उसकी नोक टूट जाती है। अब शर्त के अनुसार ना तो उच्चारण रुकेगा ना वो लिखना बंद करेंगे। उन्होंने अपना दांत तोड़ा एक, इसीलिए गणेश जी कहलाए ekdant, जिनका एक दांत हो। तो उन्होंने उस दांत से लिखना शुरू कर दिया। अब वो दांत से लिखते लिखते पूरी mahabharat पूरी हुई धीरे धीरे। तो जब mahabharat पूर्ण रूप से ख़त्म हुई, लिपिबद्ध हो गई, लिखना ख़त्म हो गया, तब ved vyas जी गणेश जी के पास जाते हैं और जैसे ही वो पास जाते हैं उनको पता लगता है कि गणेश जी को बहुत बुखार हो गया है, उनका शारीरिक तापमान बढ़ता जा रहा है। तो ये तो उनकी सेहत के लिए अच्छा नहीं था। अब बुखार हमें भी नहीं पसंद है ना, जब हमें बुखार होता है हम भी अच्छा नहीं लगता हमें। तो वैसे ही गणेश जी को बुखार हो गया तो ved vyas जी ने क्या किया, उनका बुखार कम करने के लिए उन्होंने उनको पास ही एक तालाब में बैठा दिया कि वो शीतल जल से उनका शारीरिक तापमान कम हो जाएगा। तो इसीलिए visarjan किया जाता है उनका। ऐसा माना जाता है कि इन्हीं दिनों mahabharat की को लिपिबद्ध किया गया था, लिखा गया था और इसी वजह से गणेश जी का तापमान बढ़ गया था और उनको शांत किया जाता है पानी में विसर्जित करके। इसी के साथ मुझे अभी बात करते करते आपके साथ एक और कहानी याद आ रही है। तो कहानी कुछ ऐसी है कि माना जाता है पार्वती जी गणेश जी को भेजती हैं धरती पे घूमने के लिए कि जाओ ज़रा देख के आओ धरती का क्या हाल चाल है। तो वो आते हैं, उनका यहाँ सम्मान किया जाता है और फिर ऐसा माना जाता है कि उनको जब विसर्जित किया जाता है तो वो वापस अपने घर कैलाश लौट जाते हैं। इसी के साथ ये कहानी यहाँ समाप्त होती है, ये व्लॉग यहाँ समाप्त होता है। धन्यवाद।